हेलो फ्रेंग्स मैं हूँ डॉक्टर नीरज महाजन मैं एक पीडियाटेशन हूँ और मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल अमें हेल्फियर एंड मैनेज्मेंट पर आज हम बात करेंगे कि बच्चों की उमर के हिसाब से उनकी नॉर्मल हाइट कित्ती होनी चाहिए और ऐसे पेरेट यह आपको जानना बहुत जरूरी है कि क्या आपके बच्चे की ग्रोध सही चल रही है या नहीं अब वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगे कि आपके न्यूबोंक मेबी से लेके एक डेड़ साल तर की उमर के बच्चे उनकी हम लंबाई यानी की लेंथ नापते हैं वो हम नापते हैं इंफेंटोमिटर से और जब बच्चा जो एक डेड़ साल से उमर का होता है अच्छे से खड़ा होना शुरू होजाता है बिना supporter के तब हम उसकी height नापते हैं, वो हम नापते हैं stadiometer से, ये बच्चे की length और height को हम standard chart से comparison करके देखते हैं, ये charts हमें Indian academy और pediatrics की तरफ से provide किये जाते हैं, इसमें boys और girls के लिए अलग-लग charts provide किये जाते हैं, इन charts में हम अपने बच्चे की growth किस तरह चल रही है वो compare करके देखते हैं, जिससे कि हमें पता चलता है कि हमारे बच्चे की growth ठीक चल रही है या नहीं, अब मैं आपको बताऊंगा कि average height और length, boys और girls की उमर के हिसाब से कितनी होनी चाहिए, ये बर्थ पर average रहती है 50 cm, ये एक range रहती है जो कि है 46 से 54 cm, ये range हम बच्चे की उमर के हिसाब से देखते ह लंबाई 46 cm रही हो, अगर वो 3 किलो के आसपास का है, तो उसकी लंबाई 50 cm तक हो सकती है, और ये ही बजन अगर 30 किलो के आसपास हो, तो उसकी लंबाई 54 cm तक भी हो सकती है, तो ये एक हम average लेते हैं, आगे हम आपको detail में बताते जाएंगे कि बच्चे की उमर के हिसाब से एवरेज हाइड कित्ती रहनी चाहिए, अब हम आगे देखेंगे कि पहले एक साल में बच्चे की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होती है, बच्चा जो 3 महिने पे होता है, बच्चा की जो लंबाई है वो 61 cm होती है और गर्ल्स की 59 cm, इसमें एक average लेते है 55 से 66 cm का, जब बच्च 6 महिने पे पहुंचता है तो बच्चा की लंबाई 67 cm और गर्ल्स की 66 cm होती है, इसमें हम average लेते है 61 से 72 cm का, जब बच्चा एक साल की उमर पे पहुंचता है तो बच्चा की लंबाई जो है वो 75 cm पे होती है और गर्ल्स की 74 cm, इसमें हम एक average लेते है 71 से 81 cm का, जब बच्च भॉय साल का होता है, तो गोई' नंबाए 85 cm और गैर्स की होती है 84 cm यहा Commonwealth Eduardo Drs. बच्चा जब तीन साल की मरर नंबाई 95 cm यहांघे सब्सक्राइब निनान सा गजर्छी की की मराफ़ती है तो गोई' नंबाइ। पांगे जब बच्चाँ पांध सार पे बहुँचता है तो बइस की नहींक नहीं मोइन जीक पांध़र इसमें पांध जीकाईमेटी फामीटी 115 cm है boys की height और girls की है 114 cm इसमें average रहेगा 107 cm से 125 cm तर जब बच्चा 7 साल की उमर पे पहुंचता है तो boys की height 121 cm और girls की height 120 cm पे रहती है average रहता है 112 से 139 cm का आगे 8 साल की उमर पर boys की height 127 cm और girls की 126 cm पे पहुंचती है इसमें average रहता है 116 से 137 cm का जब बच्चा 9 साल की उमर में पहुंचता है तो boys की लंबाई 132 cm और girls की लगबख ब्रावर 132 cm पर पहुंचती है जिसमें की average रहता है 120 मांच से 142 cm यह नोट किया होगा कि अभी तरग boys की height girls की comparison में 1 से 2 cm ज़्यादा चल रही है लेकिन जैसे जैसे बच्चों की उमर 10 साल के आसपास महुंच रही है तो आप आगे नोट करेंगे कि जो girls हैं उनकी height boys की comparison से काफी speed से बढ़नी खिरू हो जाती है यह लंबर 10 से 13 साल के बीच म काफी अच्छी बढ़ जाती है जैसे कि 10 साल पर boys की अगर लबाई देखे तो वो है 137 cm और girls की है 138 cm एवरेज रहता है इसमें 136 से 149 cm का जब 11 साल की उबर में पहुँचते हैं तो boys की height है 143 cm और girls की है 145 cm 12 साल की उबर में boys की height 149 cm और girls की है 151 cm 13 साल की उबर में boys की height 156 cm और girls की है 157 cm 14 साल की उबर में boys दुबारा से अपनी growth में पकड़ लेते हैं और उनकी height बढ़ना फिर से शुरू हो जाती है ये लबद 13-14 साल से शुरू के 16-17 साल तक boys की height काफी speed से बढ़ती है 14 साल में boys की height रहती है 163 cm और girls की है 160 cm 15 साल की उबर में boys की height और बढ़ती है 169 cm और girls की 162 cm 16 साल की उबर में boys की height average रहेगी 173 cm जबकि girls की height काफी comparison करें तो काफी पीछे रह जाती है 162 cm और 17 साल की उबर में boys की height 176 cm तक चली जाती है जबकि girls की height 163 cm पर ही रुख जाती है अब तक आपने यहीं note किया कि boys की height girls की height से comparison करें तो अपनी अपनी उमर के हिसाब से अलगलग time period में दोलों की growth अच्छी हो रही है जैसे girls की growth 9 से 13 साल की उमर में काफी अच्छे से growth हुई और boys की 13 से 17 साल की उमर में काफी अच्छे से growth हुई लेकिन as a parent आपको इस बात पर बहुत ध्यान देने की जरूत है कि क्या आपके अपने बच्चे की growth ठीक से चल रही है या नहीं प्लीज आप ये वीडियो देखने के बाद अपने बच्चे की height और length अच्छे से चेक कीजिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कुछ problem ल हैंगे तो उसकी बज़ा जान सकते हैं क्या वज़ा है हाइट क्यों नहीं बढ़ रही हम उसके लिए क्या कर सकते हैं वो सारा कुछ आपको पता चल सकते हैं ये वीडियो देखने के बाद आपको अब तक ये पता तो चली गया होगा कि आपके बच्चे की growth ठीक चल रही है के नहीं उसकी हाइट कैसे चल रही है तो अगले वीडियो में हम आपको डिटेल में बताएंगे कि आपके बच्चे की हाइट कैसे बढ़ सकती है उसके बारे में हो डिटेल में बात करेंगे जो लोग तो नहीं जुड़े हैं हमारे चैनल से वो प्लीज इसे कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत बूलेगा ताकि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे थैंक्स वर वाचिंग में